Welcome friends, once again welcome you at MPS Motivators and myself mukeshkumarpandey। एक बार पुनः आप सभी का हार्दिक स्वागत है हमारे online platform, online channel MPS motivators में। फ्रेंड्स, आज के सेशन में methods of translation, how to translate of different Hindi sentences into English, Hindi के अलग-अलग प्रकार के वाक्यों को अंग्रेजी में कैसे अनुवाद करें, आज के सेशन में देखेंगे लगभग थ्री टू फोर, तीन से चार हिंदी के अलग-अलग वाक्यों को अंग्रेजी में अनुवाद करते हुए विथ सूटेबल स्ट्रक्चर्स, अंग्रेजी के बनावट के साथ। तो चलते हैं, आज के सेशन की शुरुआत होती है कुछ बेहतरीन हिंदी के सेंटेंसेस को अंग्रेजी में अनुवाद करते हुए उनके बनावट के साथ। आगे बढ़ने से पहले एक बार आप सभी से पोलाइटली रिक्वेस्ट है, आप हमारे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म MPS motivators को सब्सक्राइब करें, वीडियोस देखें, पॉजिटिव कमेंट्स करें, अपनी परीक्षा की तैयारी करें, अपने सिलेबस की तैयारी करें, MPS motivator से जुड़ें, हमारे साथ आए। चलते हैं, देखते हैं आज के तरह-तरह के हिंदी सेंटेंसेस को अंग्रेजी में अनुवाद के लिए उसके सूटेबल स्ट्रक्चर्स को। सो फ्रेंड्स, आज के मेथड नंबर फर्स्ट देखते हैं। मेथड नंबर वन में कुछ हिंदी के सेंटेंसेस है। मुझे जाना है, उसको पढ़ाना है, राम को टहलना है, मुझे अंग्रेजी बोलना है, हम लोग को विद्यालय जाना है, मोहन को बाजार से सब्जी खरीदना है, उसे बाजार जाना है। इस प्रकार के सेंटेंसेस जिसमें कुछ ऐसे कार्य का बोध होता है जिसको करना है, अभी करें, थोड़ी देर बाद करें, अर्थात इन सभी कार्यों को हमें करना है, ऐसी संभावना है कि ये सब कार्य निश्चित रूप से होंगे। तो जब इस तरह के सेंटेंसेस मिले जिसमें कार्य करने के लिए बाध्यता तो नहीं है लेकिन एक जिम्मेवारी है, मुझे पढ़ाना है, एक ड्यूटी का बोध हो रहा है, एक जिम्मेवारी का बोध हो रहा है, तो इस प्रकार के सेंटेंसेस जब आपको मिलेंगे, उस कार्य को करने के लिए एक जिम्मेवारी, एक जवाबदेही का बोध होता है। और इस तरह के सेंटेंसेस का आइए देखते हैं इंग्लिश में structure. So friends, this is the structure. Subject plus helping verb is am are, किसी एक का प्रयोग करेंगे according to subject, plus infinitive to plus V one जिसको बोलते हैं, प्लस ऑब्जेक्ट। अगर ये सेंटेंसेस आपको पास्ट टेंस में मिले तो आप यहाँ पर auxiliary verb, helping verb change कर सकते हैं, वाज वेयर का प्रयोग कर सकते हैं, इन्फिनिटिव ऑब्जेक्ट वही रहेगा। आइए बनाते हैं।
फर्स्ट, मुझे जाना है, I am to go. उसको पढ़ाना है, he is to teach. Ram को टहलना है, राम इज टू वॉक। तो इस प्रकार के अनगिनत सेंटेंस, मुझे विद्यालय जाना है, I am to go to school. मुझे अंग्रेजी बोलना है, I am to speak English. मुझे हिंदी बोलना है, I am to speak Hindi. मुझे दिल्ली जाना है, I am to go to Delhi. Subject, helping verb, infinitive, object. इस प्रकार के सेंटेंस है जहां पर कार्य करने की एक जवाबदेही है, एक जिम्मेवारी है, कार्य को करना है, थोड़ा समय लगे, विलंब हो, लेकिन कार्य करना है। तो इस तरह के स्ट्रक्चर पर इस प्रकार के सेंटेंस को एकदम इजीली वे में बना सकते हैं। चलते हैं method number two. So friends, this is the method number two. Now look the sentences. ये मेथड नंबर दो के अंतर्गत सेंटेंसेस, मैं जाने जाने को हूं, राम पढ़ाने पढ़ाने को है, हम लोग दौड़ने दौड़ने को है, सीता खाना बनाने बनाने को है। इस प्रकार के जब सेंटेंसेस आपको मिलेंगे तो बस इसमें एक ही मीनिंग पता चलता है कि काम यथाशीघ्र शुरू होने वाला है। एक सेकंड का भी विलंब अब इसमें नहीं है, कार्य एकदम से शुरू होने वाला है। जैसे मैं जाने जाने को हूं, अर्थात मैं एकदम से रेडी हूं, अब मैं प्रस्थान करने ही वाला हूं। राम पढ़ाने पढ़ाने को है, अर्थात राम अपना कार्य एकदम शुरू करने वाला है, उसमें एक सेकंड का, एक पल का भी विलंब अब उसमें नहीं होगा। तो इस तरह के जब सेंटेंसेस मिले तो आप ये अर्थ वहां लगाइए, आपको यही मालूम होना चाहिए कि कार्य एकदम से शुरू होने वाला है, एक पल का भी वहां विलंब नहीं है। तो आइए देखते हैं जब इस प्रकार के सेंटेंस मिलेंगे वहां स्ट्रक्चर एंड उसका बनावट। So friend, this is the structure. ये बनावट रहा सब्जेक्ट प्लस हेल्पिंग वर्ब। अगर ये सेंटेंसेस प्रेजेंट टेंस में होंगे, इज एम आर का प्रयोग करेंगे, plus about, about plus infinitive, to plus V one plus object. जब सेंटेंसेस में जाने जाने को, आने आने को, चलने चलने को, सेंटेंस में जब ये वर्ड रिपीट हो जाते हैं, पढ़ाने पढ़ाने को, दौड़ने दौड़ने को, सोने सोने को, तो सब्जेक्ट हेल्पिंग वर्ब के साथ about plus infinitive plus object. आइए देखते हैं सेंटेंस फर्स्ट, मैं जाने जाने को हूं, I am about to go. Ram पढ़ाने पढ़ाने को है, Ram is about to teach. हम लोग दौड़ने दौड़ने को हैं। We are about to run. तो जब इस प्रकार के सेंटेंसेस मिले जहां काम एकदम से शुरू होने वाला है, उसमें एक सेकेंड का भी विलंब नहीं है, डिले नहीं है, तो इस तरह के स्ट्रक्चर पर सेंटेंसेस बनाते हैं एकदम इजी वे में। चलते हैं friends method number three. So friends this is the method number three. आइए देखते हैं एग्जाम्पल फर्स्ट। मैं पढ़ाने को चुनौती देता हूं या पढ़ाने की चुनौती देता हूं। राम दौड़ने की चुनौती देता है, सीता खाना बनाने की चुनौती देती है, वह अंग्रेजी बोलने की चुनौती देता है, वह मुझे पीटने की चुनौती देता है, वह नदी पार करने की चुनौती देता है। तो जब इस प्रकार के सेंटेंसेस जहां पर चुनौती का बोध होता है, हिम्मत साहस देने की बोध होता है, उस तरह के सेंटेंसेस का आइए देखते हैं structure. So friend this is the structure. Subject plus dare और डेयर्स, डेयर we one है, डेयर्स वी फाइव है, plus infinitive plus subject. According to subject, subject के अनुसार डेयर का प्रयोग करेंगे अथवा डेयर्स का प्रयोग करेंगे। Infinitive to plus V one plus object. आइए देखते हैं सेंटेंस फर्स्ट। मैं पढ़ाने की चुनौती देता हूं, I dare to teach. Ram दौड़ने की चुनौती देता है, Ram dares to run. Sita खाना बनाने की चुनौती देती है, Sita dares to cook food. So friends, जब इस प्रकार के सेंटेंस मिले जहां पर चुनौती का बोध हो या हिम्मत या साहस का बोध हो, तो उस तरह के सेंटेंसेस बनाने के लिए सब्जेक्ट डेयर और डेयर्स, डेयर we one है, डेयर्स वी फाइव है, प्लस इन्फिनेटिव प्लस ऑब्जेक्ट का प्रयोग करते हैं। एंड लुक द एग्जाम्पल्स, ये हिंदी एंड यह English with suitable structures. So friends, आज के सेशन में तीन डिफरेंट प्रकार के हिंदी सेंटेंसेस को हमने स्ट्रक्चर के साथ अंग्रेजी में अनुवाद किया। आप देख रहे हैं MPS Motivators। आप सभी व्यूअर्स एंड सभी फ्रेंड्स के लिए एक important notice, MPS Motivators offline wing अर्थात ऑफलाइन क्लासेस की शुरुआत हो चुकी है। तीन अप्रैल 2023 से ऑन ट्रैक क्लासेस चल रही है। From six to twelfth, all subjects including Bihar board and CBSE board with expert teachers. जैसे MPS Motivators online platform आप सभी के सहयोग एंड आप सभी के प्यार से लगातार आगे बढ़ रहा है। Similarly in the same way, ठीक उसी प्रकार से हम आशा करते हैं, रिक्वेस्ट करते हैं कि वैसे सभी स्टूडेंट्स जो ऑफलाइन क्लासेस ज्वाइन करना चाहते हैं, MPS Motivators offline classes offline wing में आपका स्वागत है।
आइए ऑफलाइन क्लासेस में आकर के ज्वाइन कीजिए, संपर्क कीजिए, MPS motivator से आकर के मिलिए। ऑफलाइन क्लासेस में क्लास सिक्स टू ट्वेल्व तक हर सब्जेक्ट्स एक्सपर्ट टीचर के माध्यम से शुरू हो चुका है। तीन अप्रैल 2023 से क्लासेस शुरू हो चुकी है। विशेषकर वैसे स्टूडेंट्स जो क्लास टेंथ एंड क्लास ट्वेल्थ के बिहार बोर्ड के एग्जाम देने वाले हैं नेक्स्ट ईयर 2024 के लिए, वैसे सभी स्टूडेंट्स इमीडिएटली आकर के संपर्क करें एंड अपना नामांकन कराएं। स्कॉलरशिप भी है, एग्जाम दे, टेस्ट दे एंड स्कॉलरशिप पाए लगभग 90% तक। तो आज के सेशन में ये तीन हिंदी के तरह तरह के स्ट्रक्चर्स के साथ मिलते हैं कल नेक्स्ट क्लास में, कल नेक्स्ट सेशन में कुछ और हिंदी के सेंटेंसेस को इंग्लिश स्ट्रक्चर्स के साथ देखते रहें MPS motivators online platform. And तीन अप्रैल से 2023, 3 अप्रैल 2023 से MPS motivators ऑफलाइन क्लास की शुरुआत हो चुकी है। यथाशीघ्र जुड़िए, अपने सिलेबस को पूरा कीजिए। देखते रहिए MPS motivators. Till then thank you, thank you very much.